दोस्तो बिग बॉस और डिटी के लाइफ फीड में गर के अंदर एल्विस और अविनास के हुए जगड़े के बाद एक बार फिर से एल्विस शादव और फुकरा इंसान आपस में बातचीत करते नजर आ रहे हैं और इस दोरान कहीं ना कहीं एल्विस ने एक बात ऐसी कह दी है जो कि फैंस का दिल जीत लेगी दरसल दोस्तो एल्विस ने फुकरा इंसान को बातों ही बातों में और मजाक के मूड में पूछा कि एक बात बता तिरको आज इस जगड़े में कौन से ही लगा तेरे को तो लगाओगा कि साला मैं 30% सही हूँ और 70% वाविदा सही है इस दोस्तो दोनों एक दूसरे की तरफ पहले तो देखने लगे और फिर फुकरा ने हां कर दिया जिसके बाद दोस्तो यहाँ पर दोनों एक दूसरे की तरफ जोर जोर से देखकर दांत निकालने लगे वहीं इसके बाद में एल्विस यदर हुए और बिग बॉस को कहने लगे कि आरे बिग बॉस यहाँ तो साले अपने ही पराये हो गे और यह सुनकर दोस्तो सारे लोग आपस में हंसने लगे वहीं दोस्तो इसके बाद में फुकरा इंसान ने समझाया कि देख भाई बात ऐसी है कि तू कहा गलत था कहा सही था सारी बात मैं तेरे को पहले ही समझा दी है और इससे जदा अब मैं तेरे को और समझाऊंगा भी नहीं जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर Elvis ने कहा कि देख भाई एक बात बताऊं क्या अगर आज तेरा जगड़ा होता ना किसी के साथ तो मैं तेरे साथ खड़ा रहता चाहिए तू सारा गलत होता ना सोग का सो परसेंट तो मैं तेरे साथ खड़ा होता क्योंकि तू मेरा दोस्त है तू मेरा भाई है फिर मैं यह नहीं देखता कि सारा कौन गलत है कौन सही है अगर तेरा जगड़ा किसी के साथ हो जाए तो मैं तेरे साथ खड़ा रहूँगा ये ध्यान रखना हमें सा और ये सुनकर दोस्तों कहीं न कहीं Elvis की इस बात ने फुगरा इंसान का भी दिल जीत लिया और बाकी घर वाले भी इस चीज को देखकर काफी खुश नज रहा है फिलाल आपका क्या गेना इस पूरे मुद्देबर अपनी राई हमें कॉमेंट में बताएं लेटेस्ट अब्डेट्स के लिए हमार साथ बन रही है ताकि बिग बोस के हर खबर आप तक पहुंचे सबसे पहले हैं